Hello what's up guys, welcome to pibond gaming YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे how to enable ninety F P S in Poco X three. तो सबसे पहले देख लेते हैं हम अपनी सेटिंग्स। यहाँ पे मैं GRAFICS में आया और आप देख सकते हैं यहाँ पे ninety F P S plus smooth setting आपको देखने को मिल रही है। हम इसे बैलेंस पे भी चला सकते हैं, एच डी पे भी चला सकते हैं और H D R ninety F P S पे भी हम रन कर सकते हैं poco x three में pubg mobile को। तो अभी मैं आपको ले चलता हूँ गेम के अंदर और मैं आपको एक क्विक टी डी एम भी खेल कर दिखा देता हूँ कि कितने फ्रेम ड्रॉप्स हो रहे हैं या फिर गेम कैसा चल रहा है ninety F P S में। यहाँ पे मैंने टी डी एम स्टार्ट कर लिया, आप गेम देखो और उसके बाद गेम के बाद बात करते हैं कि कैसा रहा गेम का performance ninety F P S को इनेबल करने के बाद।
Point for the red team.
Target down. Dead. Target down. Cover me. Clear.
Killing spree for the blue team. The blue team is unstoppable.
Kill. Enemy down. Reloading. No mercy. Kill. Enemy down. Kill. Nice shot. Kill. Reloading. Nice shot. Cover me. Great. You're about to win. Blue team victory.
हाँ तो गाइस टी डी एम हमारा ख़त्म हो चुका है और ninety F P S पे जो हमने इस टी डी एम को खेला है तो पूरा कंप्लीट ninety F P S तो हमें देखने को नहीं मिल रहा था, बट सिक्सटी सिक्सटी फाइव तक जा रहा था maximum F P S, sixty five seventy तक भी कभी कभी जा रहा था। और लोअर जो बात करें तो वो फ्रेम ड्रॉप्स तो हो ही रहे थे जहाँ पे ज़्यादा फाइट हो रही थी तगड़ी वहाँ पे। तो फिर फिर भी एक अच्छा एडवांटेज रहता है, कभी कभी तो अच्छा एफ पी एस देखने को मिलता है। तो अब देख लेते हैं कैसे हम इनेबल करेंगे अपने poco x three में ninety F P S को। तो सबसे पहले मैं आ गया हूँ अपने होम स्क्रीन पे। सबसे पहला काम आपको करना है, मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको ये कॉन्फ़िग जो है zip file है, इसको डाउनलोड कर लेना है। चार से पाँच के बी में होगा। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है इसलिए यहाँ पे दे रहा है डाउनलोड अगेन करने के लिए, तो मैंने डाउनलोड कर रखा है तो मैं इसे डाउनलोड नहीं करूँगा। उसके बाद मैं पीछे चला जाऊँगा। तो zip file को डाउनलोड करने के बाद हम आ जाएंगे फाइल मैनेजर में। फाइल मैनेजर में आने के बाद हम जाएंगे डाउनलोड्स पे। डाउनलोड्स पे जाने पे ऊपर दिख रहा है ninety F P S enable zip file दिख रहा है, या फिर अगर इसमें नहीं दिखे तो आप इसमें आर्चीव में जा सकते हैं, मोर में जाके यहाँ पे दिखेगा। मैंने पहली बार डाउनलोड किया था तो मेरे को यहीं पे मिला था, आ, अगली बार किया तो फिर डाउनलोड्स में दिखा रहा है, उसमें नहीं मिल रहा। कोई नहीं, आप देख लेना जहाँ पे मिले उसको आप ओपन कर लेना। यहाँ पे क्लिक करना उसी फाइल पे और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट फाइल पे क्लिक कर देना और इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना। नीचे एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, वहाँ से एक्सट्रैक्ट कर लेना। मैंने पहले एक्सट्रैक्ट कर रखा है इसलिए ऑलरेडी एग्जिस्ट बता रहा है, आ, आप में नहीं बताएगा तो आप इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना। एक बार वो एक्सट्रैक्ट हो जाए zip file, उसके बाद आप इस पर लॉन्ग प्रेस करना और उस फाइल पे पीछे जाके और जो नीचे मोर दिख रहा है वहाँ पे जाना, फिर कॉपी कर लेना। और कॉपी करने के बाद आपको जाना है इंटरनल स्टोरेज में। उसके बाद आपको सेकेंड नंबर पे एंड्रॉयड का ऑप्शन दिख रहा होगा, आप एंड्रॉयड पे जाएंगे। उसके बाद ऊपर डेटा का ऑप्शन दिख रहा होगा, डेटा पे जाएंगे और उसके बाद फिर यहाँ पे हम सबसे नीचे चले जाएंगे। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करने पे हमको com dot Tencent dot I G का ऑप्शन दिख जाएगा, सो इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम जाएंगे फाइल्स में। फाइल्स में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा U E A G four game, U E four game दिख रहा होगा, वहाँ पे क्लिक करेंगे। फिर वहाँ पे शैडो ट्रैकर एक्स्ट्रा का ऑप्शन दिख रहा होगा, वहाँ पे क्लिक करने के बाद एक बार फिर से शैडो ट्रैकर एक्स्ट्रा नीचे दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करने के बाद सिंपली यहीं पे आपको पेस्ट कर देना है अपना जो आपने कॉपी किया हुआ है। बस गाइस हो गया, अब आपको कुछ नहीं करना है। पेस्ट करने के बाद आपका कॉन्फ़िगरेशन रेडी हो चुका है और आपको सीधे काटना है और चले जाना है अपने pubg mobile के अंदर। तो हम आ जाते हैं अपने pubg mobile को। ओपन हो रहा है मेरा pubg mobile. इसको ओपन करने के बाद मैं देखता हूँ कि ninety F P S का ऑप्शन मेरे को देखने को मिल रहा है या नहीं। तो अभी ओपन हो रहा है pubg mobile.
और ये ओपन हो चुका है हमारा pubg mobile. सो अब देख लेते हैं, चले जाते हैं ग्राफिक्स में और देख लेते हैं F P S settings, graphics settings हमें कहाँ तक मिल रही हैं। सेटिंग में जाने के बाद, ग्राफिक्स में जाने के बाद ये देखिए smooth plus ninety F P S का जो सेटिंग है हमें देखने को मिल रहा है। बैलेंस एच डी और H D R ninety F P S पे भी आप गेम को चला सकते हैं, अल्ट्रा एच डी पे भी चला सकते हैं। मैंने डाउनलोड नहीं कर रखा इसलिए वो ऑप्शन मेरे में इनेबल नहीं हो रहा है। एक एक बात और गाइस, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इससे बैन हो सकता है अकाउंट, तो मैं आपको बता रहा हूँ मेरा जो ये अकाउंट है वो हंड्रेड आर पी मैंने कर रखा है, रॉयल पास ले रखा है। ये आप हंड्रेड आर पी वाला जो है सेट देख सकते हैं, इसी सीज़न का है। और मैं इसे दो या ती, तीन महीने से मैं नाइन्टी एफ पी एस पे चला रहा हूँ गाइस, और अभी तक बैन नहीं हुआ है। तो बैन का मेरे ख्याल से कोई इशू नहीं है इस कॉन्फ़िगरेशन को यूज़ करने के बाद। सो आप नाइन्टी एफ पी एस पे ईजिली चला सकते हो poco x three में pubg mobile को। ठीक है गाइस, फिर फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.